बंगाल भी आज़ परिवार तंत्र के बोच तले दब रहा है बुआ बतीजा मिलकर बंगाल के संसादरों को लूट रहे भाई और बेहनों जब देश इतके आगे अपना स्वार्थ रखा जाता है तो देश का हाल यही होता है दीजी और उनके साथी आज कल देश विरोधी बोल इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि उनकी राजिनिती जमीन डोल रही है साथियों कल आपने देखा है कि कॉंग्रेस पार्टी ने अपना एक जकोसला पत्र जारी किया है इस जकोसला पत्र में कॉंग्रेस में बादा किया है कि सेना का सुराक्षा कबत हटा देंगे जो कानून आतंकी के प्रभाव वाले छेत्र में सेना के जमानों को मदद करता है उसी कानून को हटा देंगे ऐसा ऐसी बात जिनोंने साथ साल पाक देश में राज किया ऐसे लोग कर रहे है आखिर कॉंग्रेस ऐसा बादा कर रही है जो पाकिस्तान में बैठे आतंके सरपरस्तों को मदद करेगा कि नहीं करेगा क्यों कॉंग्रेस देश की सुरक्षा के साथ फिलवार करने पर देश को अस्थीर करने पर तुली हुई है और भाईयों बहनों जबसे मैं चोकिदार चोकिदार कहने लगा सीमा पर चोकिदार है कहने लगा तो एक कॉंग्रेस के ऐसे नामदार है उनको हर चोकिदार पर गुस्सा आ गया और इसलिए शेणा के खिलाब भी इस प्रकार का कदम उठाने जा रहे है भाईयों बहनों अपने वोड मेंक के लिए तुस्ती करन की अपनी नीती की वज़ा से कॉंग्रेस हमेशा आतंगवाद के प्रती सर जुकाती रही है नर्म रही है याद है आपको आतंगवाद के खिलाब बना कानौन टारा एक किस ने हटाया कॉंग्रेस पोटा का कानौन किस ने हटाया कॉंग्रेस ने साथियों मद भुलिये देश में नक्सली माववादियों के खिलाब कारवाई के नाम पर भी कॉंग्रेस ने हमेशा सिर्व जूटे वाइदे किये अब सत्ता की भूख में वो अलगाववादियों और आतंगवाद के खुलकर समर्थन में आती हुई दिख रही है और जम बै कॉंग्रेस कहता हूँ तब कॉंग्रेस से निकले हुए त्रुनमुल वाले भी इस पाप के भागिदार है त्रुनमुल कॉंग्रेस हो और उसकी पुर्व पार्टी कॉंग्रेस पार्टियों सारे के सारे नागरिक्ता साउसोदन कानून के विरोध के भी यही बज़ग है ताथियों कानून हमारी सरकार ने भी खत्म किये है लेकिन ऐसे कानून जिनके खत्ब होने से लोगों की जिन्दगी आसान बनी और हमने 10-20 नहीं ऐसे 1400 से ज़्यादा कानून हमारी सरकार ने 5 साल में समाब तक ही है जहां स्थिती सुदर रही है वहाँ पर अप्सका को भी हटाने का काम हमारी सरकार ने किया लेकिन कॉंग्रेट जो कर रही है वो हमारे वीर जवानों का मनोबल तोड़ता है उसे कमजोर करता है भाई और बेहनों आपका ये चोकिदार कॉंग्रेस के ढकोसला पत्र और देश की सुरच्छा के बीच एक मजबूत दिवार बन करके खड़ा है कॉंग्रेस की साजिसों को ये मोदी कभी कामियाब नहीं होने देगा साथ योग कॉंग्रेस के ढकोसला पत्र की एक्सपारी डेट पहले से ही तय है तारिक है तेश मई कॉंग्रेस भी गई और उनका डकोसला पत्र भी गया देश की जनता पहले इस पर अपना छप्पा लगा चुकी है भाई योर बेंडो कुछ समाई पहले बंगाल में एक मंच पर कुछ लोगों को कहते सुना था मोदी हटाओ मोदी हटाओ मोदी हटाओ बड़ा मेला लगा था नहीं आपर देश के कौने कौने से एक से बढ़कर एक को भे इखटा किया था ना हाथ उपर करकर कर वे मोदी को घालिया दी थी ना अलग अलग राज्यों से नेता बंगाल आए सिर्फ इतना बताने के लिए मोदी हटाओ कलकत्य में इतना बड़ा जलसा किया मोदी हटाओ अरे भई क्यों हटाओ ऐसा क्या गुणा किया है मोदी ने आप बने बताईए गरीबों को घर देना गुणा है क्या अगर यह गुणा है तो मैंने किया है गरीबों को टॉलेट देना अगर यह गुणा है तो यह गुणा मैंने किया है गरीबों को रसोई गैस देना गुणा है तो यह गुणा मैंने किया है गरीबों को बिजली देना गुना है तो यह गुना मैंने किया है गरीबों को मुप्ति इलाज देना गुना है तो यह गुना मैंने किया है पिछले पांच साल गवा है कि अदेश यह सब करके दिखा सकता है ना मुम्किन अम मुम्किन है याद करिए पश्चिम मंगाल में जैसी स्थिती है वैसी ही कुछ समय पहले त्रिपुरा में थी कम्यूनस्टों की जंजीर में जकडे त्रिपुरा ने खुद कोई लाल बेडियों से मुक्त किया और बिजेपी को अपनी जिम्मेदारी सौपी ये भी नामुम्किन था जो मुम्किन हुआ अब आज कृपुरा तेजी से विकास की और बढ़ रहा है भाई योर बहनों जैसे बंगाल की सरकार ने अपने करमचारियों को आज तक साथवे वेतन आयो का लाब नहीं दिया है कुछ बैसी इस्तिती त्रिपुरा के लेप सासन में भी थी त्रिपुरा की लेप सरकार ने भी वहां के राज करमाचारियों को साथवे वेतन आयो का लाब नहीं लेने दिया था कर्मचारी मांग करते लेकिन लेप सरकार ने उनकी एक नहीं सुनी क्रिपुरा में जब भारतिय जंता पाठी की सरकार बनी तब सात्वे बेतनायों का लाप वहां के राज कर्माचारियों को मिलना शुरू हुआ तात्यों हमारी सरकार जो संकल पर लेती है उसे सिद्ध करती है पाठ वर्ष पहले किसी ने सोचा था कि पाठ लाथ उर्पिय तक का इंकम टेक्स माप हो जाएगा तो चाथा क्या लेकिन नामुम्किन मुम्किन हो गया पाठ वर्ष पहले किसी ने सोचा था कि सामान ने वर्ष के गरीबों को भी दास प्रतिश्चत आरक्षन मिल सकता है आज गरीबों को भी आरक्षन मिला जो कि नामुम्किन अब मुम्किन है पाठ वर्ष पहले किसी ने सोचा था कि खुद को भारत का पाठ्यविदाता समझने वाले परिवार के करप्षन का हिसाब भी होगा आज पूरा परिवार जमानत पर है क्योंकि नामुम्किन अब मुम्किन है पाई और भेनों बंगाल की जंता ने मन बना लिया है अब बंगाल में ना तोला गिरी चलेगी अब हम और आप मिल करके एक ऐसा पंगाल बनाएंगे जो लेक्ट और टीमसी के गुन्ना राज से मुक्त होगा साथियों 2014 में आपके वोट के कारण हम देट के अंदर 32 सालों के गड़ों को बर पाए 2019 में आपके वोट से हम विकास की नई उचाईयों को पार करना चाहते हैं 2014 में आपके वोट के कारण आतंगवाद को मुहतोर जवाब मिला 2019 में आपका वोट आतंगवाद को खत्म करने में एक बड़ी भूमी का निभाएगा 2014 में आपके वोट के कारण सालों से अटकी लटकी बड़की योजनाय पुनर प्रारम हो पाई 2019 में आपके वोट से वर्ल क्लास इंफर्सक्टर का निर्माण होगा 2014 में आपके वोट के कारण सरकार की प्राफिक्ता फैमिली फट से बदल कार इंडिया फस्त हुई और 2019 में आपके वोट से भारत वश्विक स्तरपर फस्त होने का प्रयास करेगा 2014 में आपके वोट के कारण ब्रस्ताचारी जेल के दरवाजे तक पहुचे 2014 में आपके बोट के कारां ब्रस्टाचारी जेल के दरवाजे तक पहुचे 2019 में आपके बोट से ये ब्रस्टाचारी जेल के अंदर जाएंगे भाईयो और बेणो स्वामी विवेखानन ने इस देश के उठ्थान के लिए आवान किया था आने वाले पचास वर्षों तक सब कुछ बुल जाओ और केवल एक राष्ट्र रूपी इस देवता की सेवा करो आने वाले पचास वर्षों तक भारत मा को ही अपना आराज्य बना लो और इस देश ने बनाया हमारे क्रांती विरों ने बनाया देश के एक एक नागरिक ने बनाया और ठीक पचास वर्ष बाद देश को आजादी मिल गई आजादी के बाद पचास वर्ष और यदि यही देश स्वामी विवेकानन के मंत्र पर चल पाया होता तो आज पुरी दुनिया में हिंदुस्तान सबसे आगे होता मेरी यह भारत माता अपने नियस्तान पर आरूड होती लेकिन दुर्भाग्य इस देश को आजादी मिली पर देश की जनता को इस देश के मुल्चिंतन वाली भागदोर न मिली लोग तंत्र का बुर्खा ओड़कर परिवार तंत्र देश पर राज करने लगा देश में 55 साल परिवार तंत्र था लोग तंत्र की उम्रतो इस देश में मुश्किल से 15-16 साली रही है साथ यो यह कहना कि 72 साल में यह देश अपने टैलेंट इनोवेशन हाड़ वर्क के बल्बूते पर डेवलप कंट्रीज के भीच पे क्यों नहीं खड़ा है बहुत बड़ा सवाल है हमारे पास प्रतिभा की कोई कमी नहीं थी हमारे पास देश के लिए जीने वाले दिवानों की कमी नहीं थी कठिन परिशन करने वालों की कमी नहीं थी हमारा काथ प्रकृतिक समसादन थे लेकिन 55 साल के परिवार तंत्र में युवा प्रतिभाओंक ने बौंस बाद के निचे दम तोड़ दिया 55 साल के परिवार तंत्र में महनत का गलाया ब्रस्णाचार ने गौड़ दिया 55 साल के परिवार तंत्र में गरीद के सप्रों को वोट बैंक ने कुचल दिया 55 साल के परिवार तंत्र ने सवहार्द में जाती वाद का जहर गोल दिया 55 साल के परिवार तंत्र ने सेना के सोर्य को डलाली का गहन लगा दिया 55 साल के परिवार तंत्र ने देश के लोगों को त्याग और देश भक्ति को नदर नाच कर दिया बंगाल भी आज बंगाल भी आज परिवार तंत्र के बोज तले दब रहा है बुआ बतीजा मिलकर बंगाल के संसादरों को लूट रहे यहां के सामर्त के साथ नाइंसापी कर रहे है ताथियो बंगाल की धरती देश भक्तों की धरती है जैसे देश को अंगरेजों से मुक्ति दिलाई उती तरह देश को इस परिवार तंत्र से मुक्ति दिलाकर चन संत्र को लोग संत्र को मजबूत करने का काम भी यह बंगाल करेगा और देश को दिशा देगा इस बंगाल की धरती का मुझे पर बहुत रून है इस बंगाल की धर्ति का मुझ पर बहुत बरून है जीवन के पड़ाओं में बैजब सारी दुनिया दारी छोड़कर कुछ सपने लेकर के आगे बढ़ रहा था तो इसी बंगाल की धर्ति ने मुझे आदेज दिया कि इस देश की सेवा ही मेरी नियती है राम किस्रे मिशन में पुझा आत्मस्थानन जी अम नहीं रहें उन्होंने मेरा लालन पालन किया उन्होंने मिजब बनाया मेरे जीवन को बनाने में उनकी बहुत बड़ी भूमी का रही और उन्हीं के अदेश से मैं फिर से वापीस इस सेवा की दुनिया की और चल पड़ा देश वाशों की सेवा के लिए सब कुछ खपा देने का साहथ दिया और साथियों जब तक मैं यह सपना पुरा नहीं कर लेता मैं चैन से बैठने वाला नहीं हूँ 72 साल की निराशा और जरता से देश को बाहर निकालना है हर टालेंट चाहे गरीब हो या देश के दुरदराज वाले इलाके में उसके लिए इस देश में आउसर पैदा करने है देश के कौने कौने में आदुने की इनफास्टर खड़ा करना है हमारे किसान अनदाता उनकी आज दोगुनी करनी है सेना का आदुनी करनकर उसे मजबुद बनाना है आत्मनिर्भर बनाना है स्पेस और या साइंस या टेक्नलोजी बहतर साल की कम्यों को पुरा कर दुनिया में सब से आगे जाना है साथ आईए आने वाले पांच साल हम सब इन संकल्पों को पुरा करने के लिए खप जाएं आने वाले पांच साल यही संकल्प दिन रात हमारी रगों में दोड़ते रहे सोते जागते उड़ते बहते हमारा एक ही चिंतर हो बस इस देश का विकात करीबों का उठान तब जाकर पिछले 72 सालों की बरपाई होगी तब जाकर मेरे देश के स्वतंतरता सेरानी हमें माप कर पाएंगे उनकी आत्मा को सांती मिल पाएगी हमें और आपको मिलकर बंगाल की हर महान हस्ति के सपनों की चोकिदारी भी करनी है उनके सपनों को भी पूरा करना है और इसलिए मेरे भाईयो भेनो मैं आप से आगरा करूँगा ये त्रनमुल ने लेप से बंबंदुक का जो कल्चर उधारी लिया है उसको परास करने के लिए मौका है आपका एक एक वोट किंती है अपकी सुरक्षा ये बंगाल सरकार की भी जिम्मेवारी है बारत सरकार की भी जिम्मेवारी है हम हमारी जिम्मेवारी पूरी तरह से निभाएंगे, ये मैं विश्वाद देने आया हूँ मैं भी, मैं भी, मैं भी, गाओं गाओं, गली गली, शहर शहर, डॉक्तर भी, सिच्छत भी, इंजिनियर भी, कलाकर भी, हर नागरिक, देश में भी, सीमा पर भी, देश हमारा भायो भनो, यही मिजाज देश को आगे ले जाएगा, बंदे, बंदे, बंदे आप आस्वस्त रहिए, आपका ये चोकिधार पूरी तरह से चोकना है गार भी, बंदे रहार, बंदे, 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 बंदे